स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज के वीडियो में देखेंगे टेन क्लास का का है हिंदी बी का Model Paper Set 1 का MCQ। चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल में आपको six to ten, six to ten पूरी एग्जाम की तैयारी बेहतरीन तरीके से और ख़ास करके मैथ और साइंस को पढ़ाते नहीं बल्कि घोल के पिला देते हैं, ठीक है। तो, तो प्ले लिस्ट में जाइएगा, सारा क्लास का सभी वीडियो आपको मिल जाएगा। क्लास आप जो भी चैप्टर अभी तक छूटा हुआ है आप बेहतरीन तरीके से वहाँ क्लास कर सकते हैं, प्ले लिस्ट में जाकर देख लीजिए जिस भी क्लास को देखना है। तो आज चलिए ये Model Paper का सॉल्यूशन देखेंगे, कैसा क्वेश्चन आएगा इस बार एग्जाम में, उसका वीडियो एक बेहतरीन तरीके से बना दिए हैं, एक स्पेशल वीडियो ना देखो तो देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हो रहेगा। और जो हम गेस पेपर बताए थे, गेस पेपर भी अभी तक जो नहीं खरीदे हैं, जाइए, ऑफर चल रहा है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फ़ोन नंबर भी दिया हुआ है, किसी को दिक्कत होगा तो लिंक में क्लिक कीजिए, उसमें एक नंबर भी आएगा सिक्स टू करके, उस नंबर पर कॉल करके आप अपना जो भी क्वेरी है पूछ सकते हैं और इसको ले सकते हैं, है ना, Model Paper. और जो भी Model Paper, जो भी गेस पेपर है उसको ले सकते हैं ताकि एग्ज़ाम आपका बेहतर हो। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला पांच क्वेश्चन रहेगा एक पैसेज से, ठीक है, एक पैसेज रहेगा जिससे पांच क्वेश्चन। तो पैसेज को एकदम स्पीड से पढ़ते हैं। संसार में प्रत्येक वस्तु उसी सीमा तक सुंदर है जिस सीमा तक वह जीवन की विविधता के साथ सामंजस्य के स्थिति बनाए हुए है, और प्रत्येक विरूप उसी सीमा तक विरूप है जिस सीमा तक वह जीवनव्यापी सामंजस्य को भिन्न भिन्न करती है। अतः यथार्थ का दृष्टा जीवन की विविधता में व्याप्त सामंजस्य को बिना जा बिना जाने अपना निर्णय उपस्थित नहीं कर पाता, और करे भी तो उसे जीवन की स्वीकृति नहीं मिलती, और जीवन की सजीव स्पर्श के बिना केवल सुंदर को एकत्र कर देने पर वह परिणामी परिणाम अवश्य संभावी है जो नरक स्वर्ग की सुदृ सृष्टि को का हुआ करता है। कहना क्या चाह रहा है भाई? <laughs> संसार में सबसे अधिक दंडनीय वह व्यक्ति है जिसने यथार्थ को कुत्स-, कुत्सित पक्ष को एकत्र कर नरक का आविष्कार कर डाला, क्योंकि इस चित्र में मनुष्य की सारी बर्बरता को चुन चुन कर ऐसे वयो वयोरेवार ढंग से प्रदर्शित किया कि जीवन के कोने कोने में नरक गढ़ा जाने लगा। इसके उपरांत उसे यथार्थ ने के अकेले सुख पक्ष को पूंजीभूत कर इस तरह सजाना पड़ा कि मनुष्य उसे खोजने के लिए जीवन में छिन्न भिन्न करने लगा। मतलब बहुत ही खतरनाक हिंदी है लिखा हुआ, आधा से ज़्यादा नहीं समझ में आता। पहला क्वेश्चन में आते, इस गद्यांश में किस बात के प्रति सतर्क किया गया है? तो यथार्थ की एकांकी अभिव्यक्ति के प्रति, सी नंबर ऑप्शन। दूसरा क्वेश्चन है, सुंदर वह है जो खाली स्थान है। क्या है सुंदर? कौन है जो सामंजस्य। सबसे दंडनीय व्यक्ति कौन है? जिसका आंसर होगा यथार्थ का घिनौना रूप प्रस्तुत करने वाला, सी नंबर। चार नंबर क्वेश्चन है, सौंदर्य कब उपयोगी होता है? तो सौंदर्य जब जीवन का स्पर्श मिलता है तब उपयोगी होता है। पांच नंबर, किसी उपमा का उपयोग चुनौतीपूर्ण स्थितियों में सकारात्मकता को देखने की महत्ता को जताने के लिए किया जाता है? तो अंधकार को एक दोस्त के रूप में ग्रहण करना, ऑप्शन नंबर सी इसका सही होगा। फिर ये एक पैसेज टाइप में दोहा दिया हुआ, इस दोहे को पढ़ना है, फिर आंसर देना है। क्या है? रवि भोर सुनहरा निकला, घर पर खेल सवेरा नाचा, भूभार कन कनक गिरी पिघला, भूगोल मही का बदला, नवजात उजेला दौड़ा, कन कन बन गया रुपहला, मधुगीत पवन ने गाया, संगीत हुई यह धरती, हर फूल जागा मुश। इसका क्वेश्चन है, प्रातःकालीन सूर्य को कवि किस रूप में देखता है? तो प्रातःकालीन सूर्य जो है उसको कवि कैसा देखता है? सवेरा ना, भोर के रूप में, इस तो सब देखता है। कवि है तो कुछ बढ़िया देखेगा। कवि कैसा देख? सुनहरी रंग के रूप में, सुनहरी रंग के भोर, हाँ सुनहरी रंग के भोर के रूप में, डी नंबर। कनक किसका पर्यायवाची शब्द है? सात नंबर क्वेश्चन, कनक सोना है ना, किधर है? ऑप्शन नंबर ए सोना का है। उजाले को कवि कैसा बताता है? उजाले को कवि कैसा बताता है? तो नया और दौड़ता हुआ बताता है। हवा के गीत गाने से पृथ्वी पर कैसा प्रभाव पड़ा? तो धरती के कण कण में संगीत ध्वनित हो गया। अगला क्वेश्चन है, इस व्यक्ति के लिए सर्वाधिक उपयुक्त शीर्षक, इस कविता के लिए सबसे बढ़िया शीर्षक कौन सा होगा वो बताना है। तो इस कविता के लिए शीर्षक रवि का आगमन कह सकते हैं, सूर्य को रवि, है ना। व्याकरण देखते हैं, व्याकरण दस नंबर का रहेगा व्याकरण। चीर चीर के अर्थ लिखे लिखे गए हैं, चीर चीर क्या चीर चीर के अर्थ लिखे गए हैं, सही विकल्प का चयन करें। तो चीर मतलब ई वाला चीर मतलब होता है वस्त्र, और ई वाला चीर मतलब पुराना, तो पहला ऑप्शन सही होगा, ठीक है। बारह नंबर क्वेश्चन है, कोयल का पर्यायवाची शब्द निम्नलिखित में से कौन नहीं है, है ना, नहीं कह रहा है, नहीं वाला मान आदमी कंफ्यूज हो जाता है, ठीक है। तो कोकिल, श्याम, पीक है, खेचर नहीं है, ठीक है, तो डी ऑप्शन सही होगा। श्रीधानंद का संधि विच्छेदन निम्नलिखित में से किस है? श्रीधा जोड़ा आनंद, श्रीधानंद, ए नंबर होगा। चौदह है, आग बबूला होना मुहावरा का सही अर्थ क्या है? तो बहुत गुस्सा होना है ना। रक्षा शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग कर सुरक्षा शब्द बना है? तो रक्षा में सु जोड़ दिया तो सुरक्षा, बी नंबर ऑप्शन सही होगा। ऐतिहासिक शब्द में कौन सा प्रत्यय लगाने, ईक प्रत्यय लगाने से क्या होगा? तो इतिहास, ऐतिहासिक में ईक प्रत्यय लगाने से क्या होगा? ध्यान से देखिएगा कौन सा शब्द बनेगा बोला, कौन सा नहीं। ईक प्रत्यय ऐतिहासिक में लगा देंगे तो इतिहास में तो ऐतिहासिक बनेगा। अब ऐतिहासिक सब लिखल है, ऐतिहासिक, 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 ऐतिहासिक है, अब कौन सही होगा? तो इसमें स्पेलिंग को ध्यान से देखना है। तो ऐतिहासिक का सही स्पेलिंग है सी नंबर, ये ऐतिहासिक होता है, ऐतिहासिक।
सात नंबर, जब अविनाश बाबू ने झंडा गाड़ा तो पुलिस ने पकड़ लिया, रचना के आधार पर तो अविनाश बाबू ने झंडा गाड़ा तो पुलिस पकड़ लिया। दो वाक्य मिश्र किया हुआ है, मिश्रण है तो मिश्र वाक्य। अगला क्वेश्चन है, पाप पुण्य समासिक पद में कौन सा समास है? तो पाप पुण्य में कौन सा, तो किसी का द्वंद का है, द्वंद्व समास है। आज़ादी का विलोम शब्द, आज़ादी का उल्टा का होगा तो आज़ादी का गुलामी होगा। होनहार बीरवान के होत चिकने पात, लोकोक्ति का सही अर्थ क्या होगा? तो इसका सही अर्थ होगा जो महान है उनकी प्रतिभा बचपन में ही दिखाई पड़ती है, यही सही है। अब आते हैं किताब, पठित गद्यांश यानी किताब वाला क्वेश्चन। तो फिर से गद्यांश है, पैसेज, इससे चार क्वेश्चन है। पैसेज क्या है? गिरी का गौरव गाकर झरझर मद से नस नस उत्तेजित कर, मोती की लड़ियों से सुंदर झरते हैं झाग भरे निर्झर, गिरिवर से उर से उठ उठ कर उच्चाकांक्षाओं से तरुवर है झांक रहे नीरव नभ पर, अनिमेष अटल कुछ चिता पर। चल इस पे आते हैं इक्कीस नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है पर्वतों की छाती पर बहने वाले झरने कैसे लगते हैं? तो मोतियों की लड़ियों के समान लगते हैं। निर्झरों द्वारा किसका गौरवगान किया जा रहा है? बाईस नंबर, तो किसका? पर्वतों का किया जा रहा है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए होगा। दूसरा तेईस नंबर क्वेश्चन, तेईस नंबर क्वेश्चन है तरुवर का क्या अर्थ है? तो बहुत ऊंचे वृक्ष को तरुवर कहेंगे, सी है ना। चौबीस है कौन किसका गौरव गान गा रहा है? तो झरने पर्वत का, है ना, झरने पर्वतों का गौरव गान कर रहा है। फिर से ये गद्यांश जो कि किताब वाला है, है ना। संगम का अद्भुत सफलता ने राजकुमार के में गहन आत्मविश्वास भर दिया और उसने एक साथ चार फिल्मों के निर्माण की घोषणा की। मेरा नाम जोकर, अजंता, मैं और मेरा दोस्त और सत्यम शिवम सुंदरम। पर जब 1965 में राज कपूर ने मीरा नाम मेरा नाम जोकर का निर्माण आरंभ किया तब संभवतः उसने भी यह कल्पना नहीं की होगी कि इस फिल्म का एक ही भाग बनाने में छः वर्षों का समय लग गया जाएगा। इन छः वर्षों के अंतराल में राज कपूर द्वारा अभिनीत कई फिल्में प्रदर्शित हुई, जिनमें सन उन्नीस सौ छियासठ में प्रदर्शित कवि शैलेंद्र की तीसरी कसम भी शामिल है। यह फिल्म, यह वह फिल्म है जिसमें राज कपूर ने अपने जीवन के सर्वश्रेष्ठ भूमिका अदा की, सबसे बढ़िया अदा भूमिका अदा की थी राज कपूर इसमें, है ना। और किसका फिल्म था? तो कवि कौन लिखा था? तो शैलेंद्र, है ना, तीसरी कसम। तो ये फिल्मों के बारे में कुछ है, प्राचीन पुरानी फिल्मों के बारे में। तो इस पर क्वेश्चन है, किस फिल्म के बाद राज कपूर आत्मविश्वास से भर गए? तो ऑप्शन नंबर बी संगम, है ना, जिसको वहाँ पे दिया हुआ था।
आत्मविश्वास से भर गए उसके बाद। छब्बीस नंबर, मेरा नाम जोकर का निर्माण कब आरंभ किया गया, मैंने कब शुरू किया गया था मेरा नाम जोकर का निर्माण? तो उन्नीस सौ किधर चार या उन्नीस सौ पैंसठ में। उन्नीस सौ छियासठ में कवि शैलेंद्र की कौन सी फिल्म प्रदर्शित हुई? उन्नीस सौ छियासठ में कौन सा फिल्म प्रदर्शित हुई थी? तीसरी कसम। तीसरी कसम फिल्म में किसने अपने जीवन को उत्कृष्ट भूमिका निभाई? तो राज कपूर ने, है ना, बढ़िया भूमिका निभाई। निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दो। फिर टोपी की किस बात से घर में बवाल खड़ा हो गया था? टोपी की किस बात से, ये किताब का क्वेश्चन है ना, तो माता जी का अम्मी बुलाने से बवाल खड़ा हो गया था। तीस number question and last question, Thakurbari के प्रति गांव वालों का मन में क्या था? तो ठाकुरबारी पर अपार श्रद्धा था। ठीक, ये तीस क्वेश्चन, उम्मीद करेंगे तीसरा क्वेश्चन अच्छा लगा होगा। वीडियो काम लगा तो लाइक और कमेंट करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट कोई वीडियो इस तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो और कोई क्लास लेकर। Thanks for watching, जय हिंद, शुक्रिया।